इस सवाल में क्या गिवन है? Particle moving along a circular path, angular speed, linear velocity, angular acceleration and centripetal acceleration are given by omega v uh, alpha and AC आएगा यहाँ पे, AC। ये चीजें गिवन है, इनके बीच का रिलेशन निकालना है डायरेक्शंस का। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, कॉन्सेप्चुअल सवाल है, समझेंगे इसको डिटेल से। देखें, लेट से एक पार्टिकल ऐसे सर्कल में मूव कर रहा है, अगर पार्टिकल यहां पर है तो उसकी लीनियर स्पीड या लीनियर वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी? This is V C. इसकी सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन क्या होगी? हमेशा फोर्स आपका सेंटर की तरफ लगता है Circular Motion में, तो यहाँ पे जो एक्सेलरेशन है वो भी सेंटर की तरफ रहेगी, ये एसी रहता है। एंगुलर स्पीड की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं? देखिए, एंगुलर स्पीड की डायरेक्शन निकालने का मतलब है एक्सिस ऑफ रोटेशन की डायरेक्शन निकालना। अगर ये पार्टिकल ऐसे रोटेट कर रहा है तो इसकी एक्सिस ऑफ रोटेशन कौन सी हुई? ये हुई। तो this perpendicular to the board, perpendicular board के जो एक्सिस है सेंटर के पास करती, सेंटर से पास करती हुई, ये आपकी एंगुलर वेलोसिटी की डायरेक्शन है। कई बार ये लगता है कि एक्सिस ऑफ रोटेशन तो ये है, पार्टिकल ऐसे घूम रहा है, तो ओमेगा ऐसे कैसे हुआ? देखो, जब भी आपको Circular Motion स्टडी करना है, अगर मैं आपको एक्सिस ऑफ रोटेशन बता दूं, मैं कह दूं कि ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, कहने का मतलब थोड़ी तिरछी है आपको, जब भी एक्सिस ऑफ रोटेशन पता लग जाएगी तो आप sense of Circular Motion predict कर सकते हैं। तो अगर एक्सिस पता होने से आप सेंस ऑफ मोशन प्रेडिक्ट कर सकते हैं, तो axis of rotation is a substantial parameter to predict the actual motion. उसको हम direction of angular velocity consider कर सकते हैं। तो कुल मिला के आपको यही याद रखना है कि एक्सिस ऑफ रोटेशन ही एंगुलर वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है। तो यहां पर ओमेगा की डायरेक्शन ये हो जाएगी। और अल्फा क्या होता है? Angular acceleration is nothing but d omega by d t. अगर ओमेगा की डायरेक्शन ये है और एक्सिस फिक्स रहते हुए पार्टिकल फास्ट मूव करना शुरू करता है तो ओमेगा बढ़ता है, अल्फा होता है वहां पे, तो अल्फा भी उसी डायरेक्शन में रहेगा, क्योंकि अगर एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही ओमेगा है तो ओमेगा उसी डायरेक्शन में बढ़ रहा है, it means acceleration velocity की डायरेक्शन में ही है। तो कुल मिला के अगर आपका एक्सिस ऑफ रोटेशन नहीं बदल रहा है तो ओमेगा की डायरेक्शन और एंगुलर एक्सेलरेशन की डायरेक्शन बराबर सेम रहेगी। डायरेक्शन की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, डायरेक्शन आपकी दोनों की, आप इसको और बेटर लिखें तो पैरेलल लिख सकते हैं कि ओमेगा और अल्फा पैरेलल रहेंगे कब, जब एक्सिस ऑफ रोटेशन नहीं बदल रही है। तो आपका ओमेगा भी ऐसे हो गया और अल्फा भी ऐसे हो गया। चेक करते हैं ऑप्शंस में क्या है, omega is perpendicular to V, omega ऐसे है और वी ऐसे है, परपेंडिकुलर है, हाँ जी, option A is correct. Omega is perpendicular to alpha, नहीं, ओमेगा और अल्फा पैरेलल हैं तो ये आपका ऑप्शन नहीं आएगा। इसमें देखते हैं v is perpendicular to AC, velocity is perpendicular to AC, सही बात है। Omega is perpendicular to AC, omega ऐसे है और एसी ऐसे है, परपेंडिकुलर है, तो आपका आंसर हो गया A C and D, A C D कहीं पे गिवन है, ये रहा, ऑप्शन फोर इज करेक्ट। बहुत ही कॉन्सेप्चुअल सवाल था, हमने direction of omega axis of rotation के अलोंग होती है ये सीखा, और दूसरी बात अल्फा और ओमेगा पैरेलल होंगे यदि एक्सिस ऑफ रोटेशन फिक्स है। Thank you.